मिलते नहीं है जो हक वो लिए जाते हैं, आज़ाद हम हैं पर गुलाम कर लिए जाते हैं। उन सिपाहियों को सत सत नमन करो जो मौत के साये में जिए जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, देश पर मर मिटने वाले उन वीर बलिदानियों के लिए इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, राजस्थान Jhunjhunu का एक और जवान देश की रक्षा करते हुए इस दुनिया को अलविदा कह गया। पचेरी काला थाना इलाके के लांबी जाट गांव के रहने वाले पैंतालीस वर्षीय सुरेश कुमार का ड्यूटी के दौरान गाजियाबाद में हृदय गति रुकने से निधन हो गया, जिनका पार्थिव देह देर रात को पचेरी काला थाना पहुंचा, जहां से रविवार सुबह सेना से आई ट्रकों को फूलों से सजाकर उसी ट्रक में पार्थिव देह को गांव तक लाया गया। घर पहुंचते ही अपने लाडले को देखकर मां बिलख बिलख कर रो पड़ी। बहन और पत्नी भी अपने आंखों से आंसुओं की धारा रोक नहीं पाई। गांव के लोगों को फक्र था कि सुरेश की पार्थिव देह तिरंगे से लिपटी हुई गांव आई। इसके बाद सुरेश कुमार अमर रहे के नारों से पूरा गांव गूंज उठा। सुरेश कुमार की पार्थिव देह उनके घर से मुक्तिधाम तक लाई गई, जहां पर विधि विधान और सैन्य सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार कर दिया गया। उनके साथ आए N D R F के सब इंस्पेक्टर विजय कुमार ने बताया कि चार महीने पहले ही सुरेश कुमार रेवाड़ी I T B P से गाजियाबाद एन डी आर एफ में आए थे। वह काफी मिलनसार व्यक्ति थे। पंद्रह बीस दिन पहले ही वे गांव आकर वापस गाजियाबाद पहुंचे थे, जिनका शनिवार सुबह हृदय गति रुकने से निधन हो गया। पुलिस के जवानों ने गार्ड ऑफ ऑनर देकर वीर जवान को अंतिम विदाई दी। सुरेश कुमार के दो पुत्र हैं। बड़ा पुत्र आयुष नौवीं कक्षा में पढ़ता है, जबकि छोटा बेटा पीयूष सातवीं कक्षा में पढ़ता है। तो दोस्तों, मैं भगवान से यही दुआ करता हूं कि वीर बलिदानी सुरेश कुमार की आत्मा को भगवान शांति दे, साथ ही इस मुश्किल घड़ी में उनके परिवार को दुख सहने की क्षमता दे। जब तक सूरज चांद रहेंगे तब तक वीर बलिदानी आपका नाम रहेगा। आओ कसम खाएं उन वीरों की, उन बलिदानियों की कि हम हर पल एक सच्चे भारतीय बनकर अपना फर्ज निभाएंगे। जरूरत पड़ी तो लहू का एक एक कतरा देकर इस धरती माँ का कर चुकाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को अनदेखा ना करें। देश पर मर मिटने वाले उन वीर बलिदानियों के लिए इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।